दुनिया के सबसे बर्स्ट और वोईलेंट कार क्रेश में से एक दा ओडी आरे 6 क्रेश 27 फेबरेरी 2019 एक आदमे अपनी 600 होर्सपार वाली ओडी आरे 6 से जो कि ओडी की फास्टेस्ट कारों में से एक है जो 0200 सिर्फ 3.5 सेकंड्स में चली जाती है उससे जर्मनी के ओटमन पर 300 ब्लस की स्पीड से ट्रेवल कर रहा था जो कि वहाँ पर स्पीड लिमिट जैसी कोई चीज ही नहीं है तभी सामनी से एक सैमी ट्रक बिनर रियर बिनर चेक ये फास्ट लेन में एंटर कर जाता है जिसकी वज़े से ओडी आरे 6 ट्रक के लेफ्ट साइड में हिट करती है और क्योंकि स्पीड बहुत जाता थी तो इसका रिजल्ट कार हवा में लॉंच कर जाती है लिटरली कार फ्लाय करते हुए साइड के पोल से क्रेस कर जाती है जिससे आरे 6 बीच में से टियर हो जाती है लेकिन सबसे स्केरी पार्ट तो अब आता है गाड़ी तो गाड़ी ड्राइवर की बोड़ी भी दो ही स्वमें टियर हो जाती है मतलब ड्राइवर की हाफ बोड़ी तो कार में ही मिली लेकिन बाकी हाफ बोड़ी उसके बाद मिली ही नहीं एट इसी वज़े से वर्ल्ड का सबसे वोईलेंट कार क्रेस भी माना जाता है